अपनी जयान आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने टुक चैनल पर दोस्तों आज की वीडियो जेश्टी में लेटेस जज्जमेंट को लेकर है वनेबल दिली हाई कोट का इजज्मेंट आया है और जेश्टी अपील में काफी बड़ी रिलेक्सिस नहीं आपर दी गई है वो जितने भी एससी जिनकी जो अपील है वो रिजक्त कर दीगाई टाइम बाढ़ के बेस पर वो इसका बेनिफिट ले सकते हैं वीडियो को पुराइन तक देखेगा इस वाले यूटूब चैनल पर काफी सारे इसे वीडियो जिसमें प्रिवेसली अमेंड्मेंट्स जो है प्लोड किये गए हैं काफी सारे जूजमेंट्स अप्लोड किये गए हैं और हर टाइप से आपको करना है किस टाइप से आपको आपील दाफ्ट करना है सबके लिए यहाँ गुक्ति को समझा और इस वाली जजुचमेंट्स आपको भी जिएस्टी में अपील के रिगार्डिंग काफी पॉइंट्स मिलने वाले हैं यहाँ पर जो पैटिशनर हैं उन्होंने कहा कि एक इंपंज ओडर जो की पास किया गया था जहां पर जो अपील फाइल की गई थी पर्टिकुलर डेट में उसको रिजेक्ट कर दिया गया कि यह टाइमबाड अपील है पैडिशनर ने कहा कि उन्होंने एक एप्लिकेशन फाइल की थी रिफंड के लिए परशंट तुदा सैर्स अप्लिकेशन पैडिशनर वाजिस्टूडे सोकोज नोटिस तो इसके रिगार्डिंग जब उन्होंने फाइल की तो इसके रिगार्डिंग उनको जो है सोकोज नोटिस आया देखें हाँ पर जो यह पॉइंट है इसमें जो इसुइंवल्ड है वह अपील के टाइमबाड को लेकर है ना कि यह आप जो है जहां पर आपको यह कह दिया गया है कि जो अपील है वह एकसेप्ट नहीं की जाएगी कि टाइम बाड़ हो चुकिया उसके इसमें आपर काफी आपको बेनिफिट मिलेगा इस वाले इसमेंट के बेस पर तो से जस्टिफिकेशन के लिए बात की गई जो रिफंड अप्लिकेशन थी पैडिशन ने अपन फाइल की लेकिन अपील को रिजेक्ट कर दिया गया क्योंकि यह का गया क्योंकि टैम बाड़ है समझेगा टैम बाड़ का प्रोसेस कैसा आया जो डिपार्टमेंट की तरफ से लन काउंसिल है उन्होंने समिट किया कि उनको जो है इस इस फाइलिंग के नंबर में कोई भी ओनलाइन जो है ओटल पर अपील सो नहीं कर रही है इस इस डिस्पूटेट बाइद लेर्ण काउंसिल फॉर्टा पैटिशनर जिसके लिए उन्होंने डिस्पूट किया है वो समेट जैर्दा पैटिशनर फाइल अपील ओंडेट दिस एड टाइम दिस एड़ अन अक्नोलि सब्सक्राइब लेकिन जो इन्होंने समिशन दिया है पैटिशनर की तरफ से उसमें अनों रगा कि हमने अपील जीरो बन भी लगा है और यह जो कोपी है वो भी हमने लगाई है जहां पर अपिलेट अथोरेटी ने कह दिया कि आपने जो अपील थी वह तो फाइल की ती ले लिए फाइल की गई है वो यह है और जो लाजट डेट ओफ फाइलिंग है वो यह थी ऐसा नहीं है कि इन्होंने जो है गलत तरीके से फाइल की पैडिशनर है बीम नोट सुटेट बाइद अप्लेट ओडर अपील्ड अगेंश्ट है टूबी समिटेड विदिन सेवन डेज करते हैं तो उसके केस में आप जो है उसके बाद जो कोपी है वो भी समिट कराएं और अपील अंदर समिट हो जानी चाहिए लेकिन वह इन्होंने बाद में जमता है की इसलिए हाँ पर टाइम बाड़ का पॉइंट आया लन काउंसिल फॉर्दा पैडिशन समीट है ता ओरिजनल ओडर वाज फाइल ओनलाइन समिशन उन्होंने का कि जी हमने ओर ता उसको ओनलाइन समिशन के साथ जमा कर दिया था तो फिर हाँ पर यह पॉइंट की इसको हा आप हमें प्रोडूश कर जो डिजिटल फाइल है जो की प्रेशन है अप्लोड की टिया टाइम ओफ मेकिंग ऑफ ओनलाइन समिशन जो डिपार्टमेंट की तरफ से एंक काउंसिल है और पॉर्टल पर गिलिच की वजह से और जो डिजिटल डाटा है वह एविलेबल नहीं ह सब्सक्राइब नहीं है विजह को समझागी नौ मैंटर उन रिकोट टुबी डिस्विटल इन अपील वाज अनेक्श उन्होंने का गी यह समिशन दे रहा है इसके साब से हम यहां पर कंसिडर करते हैं उन्होंने जो है जब ओनलाइन अपील फाइल की उसमें लगाया था व सब्सक्राइब कर सकते हैं तो अगर आपकी अपील आप टाइम के अंदर में फाइल नहीं करवाएं मतलब 90 देज के अंदर आपको फाइल कर नहीं होती है उसके लिए ड्राफ सब कुछ मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एवलेब है आप डाउनलोड कर सकते हैं टाइ रफ्टेशनल का प्रवज़ा फुली एड्टेशनल है वीडियो को सेर भी करें ताकि सब्सक्रिप्शन में इसके रिगार्डिंग नाइंटी डेज का टाइम होता है और एक महीने का यहां पर आपको एस्टेंशन में मिल जाता है लेकिन उसके बाद भी अगर आपकी जैन् फाइलिंग प्रवास रिजिस्टेशन के काफी सारी वीडियो जैने के लिए तो लगसे बना दी गई है रिप्लाइ कैसे करना है जैसे के आपको अलगले जैसे प्रजेंट करना है अपने रिप्लाइज में अपील में या एक्टिफिकेशन ब्रॉसेस है तो महाँ पर भी आ है आपको 100% benefit होगा यह वीडियो देखने के लिए thank you so much